नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आज UPSSSC VDO 2018 COURT CASE की सुनवाई होनी थी, तो आज उसकी सुनवाई हो गई है और बाकायदा कोर्ट ऑर्डर भी, आज का जो सुनवाई का ऑर्डर है वो भी जारी हो गया है। सरकार से जवाब मांगा गया है इसमें और दो हफ्ते का समय दिया गया है सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए और कुछ लोगों को नोटिस भी जारी की गई है। अभी किस किस को नोटिस जारी की गई मैं आपको बता देता हूँ। नोटिस जारी की गई, दो हफ्ते का जवाब समय दिया गया है जवाब दाखिल करने के लिए और उसके बाद सात दिन का समय दिया गया है काउंटर एफिडेविट दाखिल करने के लिए जो पिटिशनर के वकील हैं उनको। नोटिस भी आ, आ, सबसे पहले तो ये ऑर्डर आपको दिखा देते हैं कि आज की सुनवाई का क्या ऑर्डर है, कैसे क्या रहा है चीज़ें। पहले ऑर्डर देख लीजिए, उसके बाद बताता हूँ। ये ऑर्डर है five nine one three दो हज़ार इक्कीस रेट संख्या है, पिटिशनर हैं विकास तिवारी एंड एक सौ चौबीस अदर्स, है ना। राधाकांत ओझा सीनियर एडवोकेट और जय सिंह, इन्होंने कहा था और महेश चंद्र त्रिपाठी जी की जजशिप में ये सुना गया है केस को। Sanjay Kumar Singh learned additional chief standing counsel थे। Shri Devesh Vikram learned standing counsel appear for state respondent number one and two. Shri Siddharth Singhal advocate has accepted notice on behalf of the respondent number three and four. All the respondents, अब यहाँ से देख लीजिए, कोर्ट ने पूरा मैटर सुन लिया है। महेश चंद्र त्रिपाठी जी की जो जज है उसने, जो जज हैं उन्होंने पूरा मैटर सुन लिया है कोर्ट ने। और यहाँ पे देख लीजिए इसको, यहाँ पे अपना ऑर्डर दिया, all the respondents are accorded two weeks time to file to file response in the matter. The petitioner will have one week thereafter to file rejoinder affidavit. पहले ये दो हफ्ते के दो हफ्ते का इनको समय दिया गया, उसमें ये जवाब दाखिल करेंगे। जवाब दाखिल करने के बाद एक हफ्ते का समय दिया गया है पिटिशनर को रिजॉइंडर एफिडेविट दाखिल करने के लिए, मतलब कुल मिला के इक्कीस दिन। मतलब अब देख लीजिए, अब अगली डेट इसलिए लगी है बाईस जून दो हज़ार इक्कीस की डेट अगली लगी हुई है। अब बाईस जून दो हज़ार इक्कीस को ये केस सुना जाएगा अगली डेट। अब कोर्ट में तो इतनी इतनी डेट महीने दो महीने की मिलती ही मिलती है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, इतनी डेट मिलती ही है कोर्ट की। और इस समय क्योंकि जब कोई केस नहीं सुने जा रहे हैं तब ये केस सुना गया अर्जेंट बेसिस पे, तो, तो भी इतनी जो शॉर्ट डेट है ये बहुत मतलब एक आपके लिए अच्छा ही है कि इतनी शॉर्ट डेट मिली है और ये फ्रेश में लगा हुआ है। आप देख रहे हैं put this matter again as fresh on बाईस जून दो हज़ार, जो मैटर फ्रेश में लगे होते हैं उनको सुना ही जाता है उस तारीख को। अब यहाँ पे चार लोगों को नोटिस दी गई है, इसमें आप देख रहे हैं जो आप वो आपके ऊपर रिस्पोंडेंट है वो है state of UP and three others. ये कौन कौन से रिस्पोंडेंट है? एक आपके हैं सचिव पंचायती राज और पहले नंबर पे हैं, है ना, सचिव समाज कल्याण है देवेश विक्रम है शायद सचिव समाज कल्याण, सचिव यूपी ट्रिपल एस सी हैं और परीक्षा नियंत्रक यूपी ट्रिपल एस सी। मतलब इन तीन चार लोगों को जो है आपके दिया गया। इनके जो ज, इनके जो सचिव समाज कल्याण के जो वकील थे वो देवेश विक्रम थे, पंचायती राज के वकील जो थे सचिव, सचिव के संजय कुमार सिंह थे, आपको देख रहे हैं उसमें ऑर्डर में भी लिखा हुआ है, और यूपी ट्रिपल एस सी के सिद्धार्थ सिंघल। इन चारों लोगों को नोटिस दे दी गई कि अपना अपना जो है अपने अपने जो इनके नोटिस का जवाब है और जो भी इस पिटीशन में चीज़ें दाखिल की गई हैं, जो आज क्वेश्चन किए गए हैं पिटिशनर के वकीलों द्वारा, उसको चा-, सात दिन, दो हफ्ते के अंदर, मतलब एक चौदह दिन के अंदर इनको दाखिल करना है और उसके बाद सात दिन का समय मिलेगा पिटिशनर को काउंटर एफिडेविट दाखिल करने के लिए। तो अब देखिए कैसे क्या चीज़ें रहती हैं, क्योंकि फ्रेश लिस्ट में लगा हुआ है तो बाईस जून को आपका केस लग जाएगा और अब इतनी शॉर्ट डेट मिली है तो ये भी एक तरह से अच्छा ही है। और कुछ लोगों का कहना है कि आ, मैं कल के भी कमेंट देख रहा था और वीडियो दो वीडियो मैंने पहले डाले थे कि को-, कुछ नहीं होगा, को, आ, सरकार सुप्रीम कोर्ट तक जाएगी। भैया देखो, सरकार को जहाँ तक जाना है वहाँ तक वो जाएगी। सरकार को सुप्रीम कोर्ट आ, जो है जाना होगा वहाँ जाएगी, राष्ट्रपति के पास जाना होगा वहाँ जाएगी, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय होगा वहाँ चली जाएगी, ठीक है। लेकिन अभी की फ़िलहाल जो चीज़ें हैं वो आपको मैं बताता हूँ कि अभी क्या चीज़ें चल रही हैं, आज क्या चीज़ है मैंने आपको बता दिया है कल। अब सरकार आगे कहाँ तक जाएगी, COURT CASE तो भाई किसी को कोई पता नहीं रहता कि COURT CASE का क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अब चूँकि भाई सबको न्याय पाने का हक है तो जिन जिनके साथ आ, अन्याय हुआ है वो अपना कोर्ट में गए हैं। जिनको कुछ लोगों को दिक्कत भी हो रही है कि री एग्ज़ाम ही होना चाहिए, री एग्ज़ाम नहीं होगा तो भी दिक्कत होगी, तो अब भैया वो अब कोर्ट डिसाइड करेगा कि री एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, या क्या क्या डिसाइड करेगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो कोर्ट ही डिसाइड करेगी। बाकी जो भी चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी। अब अगली डेट पे जब सुनवाई होगी तब चीज़ें देखी जाएंगी। तो फिलहाल अब बाईस जून को ये केस लगेगा। अब अगर तब तक जवाब ये दाखिल कर देते हैं तो ठीक है, नहीं दाखिल करेंगे तो इनको फिर से जवाब दाखिल करने के लिए कोर्ट टाइम देगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा UPSSSC VDO के अभ्यर्थियों के साथ। और अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आपको सारी अपडेट्स हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहेंगी। वीडियो अभी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।